असर देखने को मिला है। ग्रेटर नोएडा के शाहबेरी में अवैध निर्माण के मामले में बड़ा एक्शन देखने को मिला है। खबर चलने के बाद ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण जाग उठा है। अधिकारियों ने अवैध निर्माण के मामले में संज्ञान लिया है। ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के सहायक प्रबंधक नाजिम खान ने रिपोर्ट दर्ज कराई है। बिसरख कोतवाली में आईपीसी की धारा 188 और चार के तहत एफआईआर दर्ज कराई गई है। अवैध रूप से दुकानों का निर्माण कराने पर दो बिल्डरों पर मुकदमा दर्ज कराया गया है। मेसर्स गणेश इंफ्राटेक के बिल्डर सचिन कंसल पर मुकदमा दर्ज कराया गया है। इसके साथ ही साथ बीटा एक सेक्टर के बिल्डर अतुल जिंदल पर भी मुकदमा दर्ज कराया गया है। News1 India ने प्रमुखता से ये खबर दिखाई थी, जहां पर अवैध निर्माण को लेकर हमने कई सवाल उठाए थे और अब इसी खबर का बड़ा असर देखने को मिला है। एफआईआर में आरोपियों पर लैंड यूज चेंज करके अवैध निर्माण का आरोप है। कई बड़े सवाल हैं, जिसमें से एक बड़ा सवाल ये भी है कि आखिर लैंड किसने बदलवाया, प्राधिकरण के अधिकारियों की सहमति के बिना कैसे उपयोग किया गया लैंड। तो हमारी खबर का बड़ा असर देखने को मिला है, जहां पर शाहबेरी में हुए अवैध निर्माण को लेकर पहले भी अधिकारी घिर चुके हैं और अब ये बड़ा असर देखने को मिला है। तो बड़ा एक्शन जहां पर देखने को मिला है और इस खबर को हमने प्रमुखता से उठाया था अवैध निर्माण को लेकर। और इससे पहले भी कई बड़े हादसे हो चुके हैं। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी रोक लगाई जा चुकी है, लेकिन फिर भी प्राधिकरण की लापरवाही सामने आई थी और इसी की खबर हमने दिखाई थी। वहीं 26 सितंबर को News1 India ने प्रमुखता से इस मुद्दे को उठाया था। ये आपको दिखाते हैं।
ग्रेटर नोएडा के शाहबेरी में भूमाफियाओं ने अवैध कब्जा और अवैध निर्माण धड़ल्ले से जारी रखा है। इन भूमाफियाओं पर ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी पूरी तरह से मेहरबान है। अथॉरिटी से मिलीभगत करके ये भूमाफिया मौत वाली बिल्डिंगों का निर्माण कर रहे हैं। अवैध निर्माण के इस कारोबार में कौन-कौन शामिल है, किसका किसका हाथ है, बताएंगे हर राज। मौत वाली इस बिल्डिंग के निर्माण के पीछे की खोलेंगे हर फाइल, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट देखिए।
शाहबेरी में भूमाफिया बेलगाम, न शमशान को बख्शा न ट्रस्ट की जमीनों को। धड़ल्ले से जारी है शाहबेरी में अवैध निर्माण।
धड़ल्ले से हो रहा विला और कॉमर्शियल मार्केट का निर्माण। ग्रेटर नोएडा का शाहबेरी इन दिनों भूमाफियाओं का गढ़ बना हुआ है। भूमाफियाओं ने अवैध कारोबार का ऐसा जाल बुन रखा है जिसे भेदने में शासन और प्रशासन पूरी तरीके से नाकाम नजर आ रहे हैं। भूमाफिया अवैध कारोबार को पूरे धड़ल्ले से कर रहे हैं। न तो अधिकारियों का खौफ है, न ही योगी सरकार के बुलडोजर का। तारीख थी 17 जुलाई, साल था 2018। ग्रेटर नोएडा के।
तो बड़ा असर देखने को मिला है अवैध निर्माण को लेकर, अब बड़ा एक्शन और इस खबर को हमने प्रमुखता से दिखाया था, जिसके बाद News1 India की खबर का दमदार असर देखने को मिला है। अधिकारियों ने अवैध निर्माण के मामले में संज्ञान लिया है। ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के सहायक प्रबंधक की ओर से दर्ज कराई गई है रिपोर्ट। बिसरख कोतवाली में आईपीसी की धारा 188 और 447 के तहत एफआईआर दर्ज कराई गई है। वहीं हमारे bureau chief Nishant Sharma news room से लाइव हमारे साथ जुड़ गए हैं। निशांत, कई तरह के सवाल उठते हैं और जिस तरह से हमने इस मुद्दे को उठाया था, ऐसे में कई बड़े सवाल हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये निकल कर आ रहा है कि आखिर लैंड किसने बदलवाई, क्योंकि अधिकारियों की सहमति के बिना ये संभव नहीं है। और जिस तरह से हमारी खबर का असर भी देखने को मिला है, हमारे कई सवाल भी रहे हैं।
देखिए दीपिका, जिस तरीके से देखा जा सकता है कि लगातार News1 India खुलासा कर रहा है, लगातार भूमाफियाओं की हम खबर दिखा रहे हैं, वो भूमाफिया कहीं ना कहीं जिंदगी और मौत के खेल जो लगातार खेल रहे हैं। हालांकि इस पूरे खेल में कहीं ना कहीं प्राधिकरण के अधिकारी शामिल हैं और जिस तरीके से देखा जाए, अगर जो पांच साल पहले की बात की जाए तो सावेरी के अंदर दो इमारतें गिरती हैं, उन इमारतों से नौ लोगों की जान जाती है और पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट के आदेश होते हैं कि किसी प्रकार की कोई भी निर्माण काम नहीं किया जाएगा।
हम्म।
जहां खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं, फटकार लगाते हैं और कहीं ना कहीं कुछ अधिकारियों पर कार्रवाई की भी बात की जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से देखा जाए ढीला रवैया लगातार ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण द्वारा अपनाया जाता है। हालांकि पूरे मामले में अब जो है एफआईआर दर्ज कराई गई है। News1 India की खबर के बाद जो अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं जागे हैं। सबसे बड़ी बात यह रहती है कि जो एफआईआर दर्ज की जाती है अभी भी कहीं ना कहीं लीपापोती का काम किया जा रहा है।
हम्म।
ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के जो अधिकारी हैं सिर्फ लीपापोती का काम करते हैं, हल्की फुल्की धारा लगाते हैं। दो बिल्डरों पर यह एफआईआर दर्ज कराई गई है जिनमें आ, देखा जाए कि एक सौ अट्ठासी और चार सौ सैंतालीस के आईपीसी के तहत यह मुकदमा दर्ज किया गया। सबसे बड़ी बात यह रहती है कि जब हमने खबर दिखाई, खबर दिखाने के बाद हम लगातार दिखा रहे हैं कि सावेरी के अंदर लगातार निर्माण किया जा रहा है, लोगों की जान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, भोले वाले लोगों को फंसाया जा रहा है। और तमाम ये खबर दिखाने के बाद अधिकारी जागते हैं, सर्किल एक के जो प्रबंधक होते हैं उनके द्वारा ही ये मुकदमा दर्ज कराया गया थाना बिसरख में। जबकि सबसे बड़ी बात होती है कि रात हो या दिन लगातार धड़ल्ले से निर्माण किया जा रहा है।
हम्म।
लगातार हम इस खबर को दिखा रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह भी रहती है कि लैंड यूज करा दी जाती है और लैंड यूज कराने का जो खेल है वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के अधिकारी इस खेल में शामिल होते हैं। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से देखा जाए कि जब खबर हम दिखाते हैं उन्हें जगाने का काम करते हैं और इसके बाद ये मुकदमा दर्ज कराया जाता है। मुकदमा जो है हल्की फुल्की धारा लगाई जाती है, सिर्फ लीपा पोती का काम किया जाता है। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से अभी भी देखा जाए कि शाहबेरी के अंदर तमाम ऐसी इमारतें बनाई जा रही हैं जो अभी भी उनके अंदर निर्माण जारी है, चाहे चोरी चुप के बात की जाए।
हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं इन भूमाफियाओं के जो इन बिल्डरों के तार जो हैं वो ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के अधिकारियों से जुड़े हुए हैं। सूत्रों से हमें लगातार जारी जानकारी मिल रही है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से देखा जाए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद, उत्तर प्रदेश की सरकार के आदेशों के बाद भी कहीं ना कहीं उन आदेशों की खुलेआम धज्जियां उड़ाने का काम शाहबेरी के अंदर किया जा रहा है। लगातार खूनी इमारतें बनाने का काम किया जा रहा है।
हम्म।
लगातार जो हमने देखा, अब जो हमारी खबर चली, खबर के बाद ये हल्की फुल्की धारा लगाकर एक एफआईआर दर्ज की गई है और दो बिल्डरों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। अगर जो मैं बिल्डरों का नाम बता दूं तो बिल्डर जो है एक दिल्ली के बिल्डर हैं, एक ग्रेटर नोएडा बीटा वन के बिल्डर हैं, जिसमें इनमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि सचिन कंसल जो मेमर्स श्री गणेशा इन्फोटेक के नाम से है और दूसरा है अतुल जिंदल। इन दो बिल्डरों पर एफआईआर दर्ज की गई है। हालांकि सबसे बड़ी बात यह रहती है कि इन पर कार्रवाई कब होगी, अब इनकी गिरफ्तारी कब होगी, क्योंकि तमाम ये देखा गया कि जब पांच साल पहले कार्रवाई हुई तो कार्रवाई के बाद तकरीबन पैंसठ बिल्डरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ था। तकरीबन पैंसठ मुकदमों में कुछ कुछ के खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई हुई थी, कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई थी और उसके बाद भी कहीं ना कहीं जब आ, सुप्रीम कोर्ट खुद कह रहा है कि कोई निर्माण नहीं होगा, लेकिन निर्माण क्यों हो रहा है, इस निर्माण के पीछे कौन-कौन शामिल है, ये सबसे बड़ा सवाल है। और लगातार जो News1 India पूछ रहा है, लगातार खबर हम दिखा रहे हैं और कहीं ना कहीं जो ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के अधिकारी हो या फिर नोएडा में तमाम जो बिल्डर हो या भूमाफिया हो, उनको जगाने का काम कर रहे हैं।
हम्म।
हालांकि सरकार ने सीधा कह दिया कि जीरो टॉलरेंस नीति रखी जाए, लेकिन कुछ जो अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं अपनी खानपूर्ति करने के लिए, लीपापोती करने के लिए लगातार सरकार के आदेशों को और सुप्रीम कोर्ट के आदेशों को धज्जियां उड़ाने का काम कर रहे हैं।
बिल्कुल निशांत, यहाँ पर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं और साथ ही साथ देखिए जिस तरह से हम लगातार इस मुद्दे को उठा रहे हैं, लेकिन बड़ा सवाल यहाँ पर यही उठता है कि आखिरकार क्या लोगों की जिंदगियां इतनी सस्ती हैं कि ये बिल्डर और प्राधिकरण मिलकर आम लोगों की जिंदगियों के साथ खिलवाड़ कर रहा है?
दीपिका, सबसे बड़ी बात यह रहती है कि इस पूरे गेम में जो है कहीं ना कहीं प्राधिकरण के अधिकारियों का गठजोड़ है बिल्डरों से, भूमाफियाओं से, कब्जाधारियों से, और इसके पूरे खेल में ये शामिल होते हैं और कहीं ना कहीं अपनी जेब भरने के लिए लोगों की जान के साथ खिलवाड़ करते हैं।
हम्म।
हालांकि भोले भाले लोगों को फंसाया जाता है, सबसे बड़ी हैरानी की बात यह रह रही है कि शाहबेरी के अंदर पूरी तरीके से निर्माण पर रोक है, रजिस्ट्री नहीं हो सकती, एनओसी नहीं मिल सकती, लेकिन कहीं ना कहीं उन लोगों के साथ इस तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
फर्जी तरीके से रजि-, रजिस्ट्री कराई जा रही है, फर्जी तरीके से गेम का पूरी तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा है, फर्जी उनको कागज दिए जाते हैं और कहीं ना कहीं लोगों को फंसाया जा रहा है। साफ तौर पर उनकी जीवन भर की पूंजी को सिर्फ लूटने का, ठगने का काम कर रहे हैं जो बिल्डर है, माफिया है। अब सवाल यही है कि ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण एफआईआर तो दर्ज करा देता है, लेकिन अब इनकी गिरफ्तारी कब होगी और अगला एक्शन क्या होगा?
जी। हम्म। देखिए निशांत, शाहबेरी में अवैध निर्माण का ये कोई पहला मामला नहीं है जब अधिकारी घिर चुके हो, उन पर कोई एक्शन हुआ हो। लगातार एक्शन होते रहे हैं और लेकिन इस तरह के मामलों में रोक क्यों नहीं लग रही है? आपको क्या लगता है क्या मुख्य वजह है?
आ, देखिए दीपक, दीपिका, हमने ये देखा कि जब हम खबर चलाते हैं, कार्रवाई होती है, एफआईआर दर्ज होती है, हमने ये भी देखा कि सीलिंग की कार्रवाई हो जाती है, उसके बाद साठगांठ हो जाती है और साठगांठ होने के बाद सीलिंग की कार्रवाई को तोड़ दिया जाता है और साफ तौर पर वो जो निर्माण है फिर शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने चोरी चुपके, अब इसमें ऐसा नहीं है कि ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के अधिकारी शामिल हो, लेकिन हमने ये भी देखा है कि जो स्थानीय शाहबेरी पुलिस चौकी है, उस पुलिस चौकी से कुछ पुलिसकर्मियों के भी संरक्षण जुड़े हुए हैं। सूत्रों से ये जानकारी है, तो कहीं ना कहीं पुलिस जो है कोई कार्रवाई नहीं करती, जो स्थानीय पुलिस चौकी पूरी तरीके से उसकी मिलीभगत है और कहीं ना कहीं इस वजह से कोई कार्रवाई नहीं हो पाती।
हम्म।
और ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के जो अधिकारी हैं, चाहे जूनियर सुपरवाइजर हो या जेई हो या तमाम सर्किल अधिकारी हो या उससे ऊपर उच्च अधिकारी हो, हालांकि अब जो नए सीईओ आए हैं वो कहीं ना कहीं एक्शन में हैं और कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं।
हम्म। निशांत, ये भी कहना गलत नहीं होगा कि ग्रेटर नोएडा वेस्ट, खासकर अगर शाहबेरी की बात की जा रही है तो अवैध निर्माण का ये गढ़ रहा, रहा है और अब आने वाली स्थिति भी यही देखने को मिल रही है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी इस तरह रोक लगाई गई है, तो बड़ा सवाल ये है कि जब रोक लगाई जा चुकी है उसके बाद भी ग्रेटर नोएडा वेस्ट में अवैध निर्माण हो रहे हैं और धड़ल्ले से हो रहे हैं।
देखिए दीपिका, अब से पहले News1 India ने तमाम ऐसी खबरें दिखाई। सेक्टर बिसरख एक के अंदर, जलपुरा के अंदर लगभग 500 करोड़ का घोटाला खुद ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण की जमीन पर हो चुका है।
हम्म। हम्म।
तमाम जो भूमाफिया है, कब्जाधारी जो है, उसकी जमीन पर कब्जा करा रखा है। और सबसे बड़ी बात है कि प्राधिकरण कहती है कि हमें पुलिस बल नहीं मिल पा रहा है, हम लगातार पुलिस बल की मांग कर रहे हैं, लेकिन पुलिस बल जब मिलेगा तब कार्रवाई की जाएगी। उस जो जमीन पर कहीं ना कहीं विला बनाए जा रहे हैं, फ्लैट बनाए जा रहे हैं और भोले भाले लोगों को फंसाकर उन्हें बेचा जा रहा है। सबसे बड़ी बात यह रहती है कि दूसरी एक शाहबेरी बसाने का काम लगातार किया जा रहा है। ग्रेनो वेस्ट के अंदर हम जाकर देखें तो तमाम ऐसी इमारतें बनाई गई, तमाम प्लॉटिंग की गई, तमाम जो देखा जाए तमाम निर्माण अवैध तरीके से चल रहा है, जो कहीं ना कहीं ग्रेटर नोएडा अथॉरिटियों के हिसाब से कोई भी किसी प्रकार का नियम, आ, पालन नहीं हो पा रहा है और किसी प्रकार से उनके पास किसी तरीके की कोई एनओसी नहीं है। और कहीं ना कहीं इस पूरे गेम में जो है वो प्राधिकरण के अधिकारी और कर्मचारी शामिल हैं, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं। लगातार हम खबर दिखा रहे हैं।
हम्म।
और अब सब सवाल यही है कि शाहबेरी में जो निर्माण चल रहा है, इन माफियाओं पर, इन बिल्डरों पर कार्रवाई कब होगी, इनकी कब गिरफ्तारी हो गई और कब ये लोग जो है, जिनकी जो गरीब लोग हैं, जो भोले भाले लोग हैं, उनके साथ खिलवाड़ करना बंद करेंगे।
हम्म। बिल्कुल निशांत, जिस तरह से अभी आप जिक्र कर रहे थे और आज से पांच साल पहले जब दो इमारतें गिरी थी, नौ लोगों की इसमें जान गई थी और उसके बाद देखिए इतने बड़े हादसा होने के बावजूद भी अभी भी आपने जिस तरह से बताया कि दो अधिकारी, दो बिल्डरों पर मुकदमा दर्ज किया है, लेकिन मामूली धाराओं का इसमें लगाई जाती हैं। आखिर ये मामूली धाराएं क्यों लगाई जाती है, आखिर किसको बचाने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, सरकार लगातार कह रही है जीरो टॉलरेंस नीति रखी जाए और खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने तमाम अधिकारियों को फटकार लगाई थी जब हादसा हुआ था।
हम्म।
पांच साल पहले फटकार लगाई थी और कहा गया था कि कोई भी दोषी हो उसको बख्शा नहीं जाएगा। साफ तौर पर कहा गया है कि कब्जाधारी हो, भूमाफिया हो, गैंगस्टर हो, तमाम अपराधी हो, उनकी जगह जो है सलाखों के पीछे है। लेकिन कहीं ना कहीं उन कौन ऐसा अधिकारी है या कौन ऐसा बिल्डर है जो सीएम योगी की हुकूमत को कहीं ना कहीं तोहीन कर रहा है।
हम्म।
सवाल यही उठ रहा है कि जिस तरीके से जीरो टॉलरेंस की नीति है, सरकार लगातार कह रही है और कहीं ना कहीं जो कर्मचारी अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं खानपूर्ति के लिए ये पूरा गेम कर रहे हैं और ये पूरा जो गड़बड़ झाला है नीचे से ऊपर तक छाया हुआ है।
बिल्कुल निशांत, सीएम का विजन रहा है और जीरो टॉलरेंस की नीति जैसे कि आप भी जिक्र कर रहे हैं रही है और अवैध निर्माण को लेकर हमेशा से सख्त एक्शन देखने को मिला है। बहुत बहुत शुक्रिया निशांत आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए।